हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी रोड पे चलती है तो Scratch भी गाड़ी के अंदर लगते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं, गाड़ी मैंने as a used car second hand ली थी। गाड़ी के ऊपर कई सारे Scratch थे और बार बार बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, सर वो Scratch कब हटाओगे आप? तो आज नंबर है इस गाड़ी के सारे Scratch को रिमूव करने का। वीडियो थोड़ी सी लंबी जरूर होगी, लेकिन हाँ कोशिश करूंगा कि सारी चीजें मैं आपको डिटेल में बता सकूं, क्योंकि Scratch जो है एक तरह के नहीं है, कई तरह के Scratch हैं। जैसे कोई स्कूटर टकरा गया, कई बार किसी साइकिल वाले से एक निशान लग गया, कई बार किसी बच्चे ने चाबी का निशान लगा दिया। तो अलग-अलग तरह के Scratch होते हैं और उन सभी अलग-अलग तरह के Scratch को रिमूव करने के लिए जरूरत होती है हमको अलग-अलग ट्रीटमेंट की। आपका पेंट भी गाड़ी का खराब ना हो और गाड़ी में रीपेंट भी ना करवाना पड़े, उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आप घर में ही Scratch को रिमूव कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहले मैं आपको सारे Scratch दिखा देता हूं, इसके कितने Scratch किस किस जगह पे हैं। गाड़ी जैसा कि आप देख रहे हैं गंदी खड़ी है, गाड़ी को मैंने साफ नहीं किया। साफ नहीं किया उसके पीछे भी रीजन है, क्योंकि मैं इस रिफ्लेक्शन के ऊपर पेंट को अच्छे से दिखा पाऊं आपको कि Scratch किस तरह से है। ठीक है, अगर ये गाड़ी बिल्कुल चमकती हुई हो तो वो Scratch उतना दिखेगा भी नहीं। तो मैं चाहता हूँ कि क्लियर इस कैमरे में दिखा पाऊं, इसलिए ये सारी कोशिशें मैं कर रहा हूं। लेकिन हाँ, हर एक Scratch का अलग-अलग ट्रीटमेंट बताऊंगा, वीडियो को स्किप करके प्लीज मत देखिएगा। अगर स्किप किया आपने तो मेरी मेहनत वहां खराब हो जाएगी। सबसे पहला Scratch मैं आपको दिखा दूं इस डोर पैनल के ऊपर। नजदीक आए, ये देखो, ये निशान पड़ा हुआ है इस पर। डोर के ऊपर नजदीक ले जाऊंगा तो आपको शायद Scratch दिखेगा। ये Scratch यहां से चलता है, यहां तक आता है। सबसे पहले तो इस Scratch को मैं मार्क कर देता हूं। पहला Scratch हमारा जी ये है, आप देख पा रहे हैं, ये जो एरिया मैंने मार्क कर दिया ये है हमारा Scratch नंबर वन। दूसरा Scratch दिखाता हूं मैं आपको। ये पैनल दिख रहा है आपको, यहां से आएंगे तो ये है Scratch, मार्क कर देता हूं मैं Scratch नंबर टू, इसके बीच में Scratch नंबर टू। रियर साइड में आएंगे तो ये मैं क्लीन करता हूं, ये Scratch नंबर थ्री, ये आ गया इतना एरिया Scratch नंबर फोर। हल्का सा राउंड सर्कल दिख रहा होगा, यानी कि एक छोटा सा डेंट भी है यहाँ पे। मार्क कर देता हूँ इसको फाइव पे। ये आया हमारा रियर डोर, यहाँ पे एक Scratch, Scratch नंबर सिक्स। अभी इस डोर पे आए हम, ये यहाँ से यहाँ तक आता है, Scratch number seven. Scratch number eight, eight कहाँ है आपका? फ्रंडर दिख रहा है, फ्रंडर पे जाएंगे तो ये आ गया जी Scratch नंबर एट। ये आ गया जी हमारा बम्पर। बम्पर के ऊपर एक Scratch, Scratch नंबर नाइन। ये थोड़ा सा डिफरेंट दिख रहा है आपको, इसमें ये कलर भी दिख रहा होगा, ये देखो, ये एक Scratch नंबर टेन मैं यहाँ पे मार्क करूंगा।
ये मार्क कर दिया मैंने Scratch नंबर टेंथ। तो ये दस स्क्रैच हैं इस गाड़ी के अंदर और दस अलग अलग तरह के स्क्रैच है। कुछ थोड़े सा हार्ड हैं, कुछ पेंट वाले हैं, लेकिन हर एक स्क्रैच को निकालने से पहले हमको अपने मन में ये रखना है कि हमारी गाड़ी का पेंट भी डैमेज ना हो, क्योंकि इस कार के ऊपर क्लियर कोटिंग की एक पतली सी लेयर होती है, उस लेयर को भी डैमेज नहीं होना चाहिए। मैं भी Scratch नंबर वन और यहाँ पे है स्क्रैच नंबर टेंथ, इन दोनों के ऊपर काम करूँगा, ठीक है। अभी देखिए सबसे पहला स्टेप, पहला स्टेप होता है हमको स्क्रैच जो है, इस स्क्रैच का सरफेस कम करना। स्क्रैच को कम करने से मतलब हम इसमें दो तीन तरह के प्रोसेस अप्लाई करेंगे। हार्ड स्क्रैच होगा उसको अलग प्रोसेस से करेंगे और लाइट स्क्रैच होगा उसको अलग प्रोसेस से। तो पहले इस पे लाइट वाला प्रोसेस करेंगे ताकि इसका जो सरफेस है वो कम हो जाए। मान लीजिए ये स्क्रैच यहाँ से चला और यहाँ तक आया, ठीक है। अब इसके बीच में कई जगह वो डार्क है, कई जगह बहुत लाइट है, यानी कि इस पे बहुत ज़्यादा कुछ हार्ड अप्लाई करने की ज़रूरत है नहीं है। और यहाँ पे आप देख रहे हो ये नाखून हल्का सा फंस रहा है, यानी कि इसको कुछ अलग ट्रीटमेंट देना पड़ेगा। तो यानी कि पहला स्टेप हमारा होगा इन पूरे स्क्रैच पे लाइट प्रोसेस करना। लाइट प्रोसेस क्या कर रहा हूं मैं, इस एरिया पे मैं स्प्रे करूंगा, सिंपल वाटर स्प्रे। यह है मेरे पास diamond rubbing compound. Diamond rubbing क्या है वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन मैंने इस पर कोई भी लेबल नहीं लगाया हुआ क्योंकि ऐसा कुछ भी प्रमोशनल नहीं है, सिंपल मैं आपको बस बताना चाहता हूँ। एक मैंने लिया है स्क्रबर, ठीक है जी। स्क्रबर को मैंने रख दिया इस माइक्रोफाइबर के अंदर, और ये माइक्रोफाइबर पुराना माइक्रोफाइबर टावल है, यानी कि जो यूज़ किया हुआ। थोड़ा सा मुझे हार्ड सरफेस चाहिए, ये इसके ऊपर रबिंग पेस्ट। अब इस एरिए को मैं ये पूरा पेस्ट लगा के लूँगा सर्कुलर मोशन में। बहुत ज़्यादा प्रेशर देने की भी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन थोड़ा सा फिंगर से प्रेशर इस पर देना पड़ता है। तो पहला स्टेप हमारा यही है। अब आप देखो जहाँ जहाँ स्क्रैच है ना, ये अलग हो रहा है बिल्कुल, आपको अलग से सीधी लाइन दिख रही होगी, वहाँ पे ये चीज़ रुक रही है। अब ये रुकने वाली चीज़ इससे कम करनी है जितने एरिया पे कम हो जाए। और कितना एरिया कवर करना है, यहाँ से यहाँ तक, बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं जाना है। एक बार मैं फर्स्ट स्टेप पूरा करता हूँ ये, फिर दिखाता हूँ आपको। अभी देखो फर्स्ट स्टेप मैंने कंप्लीट कर लिया, यानी कि पहला कोट डायमंड रबिंग का किया। स्प्रे पहले इसको क्लीन करता हूँ जी। अब स्क्रैच कितना बचा है वो देखना है। पहले से अब कितना हिस्सा लाइट हुआ है ये देखो, ये अभी बाकी है, और बीच का सरफेस जो है ये अच्छा खासा लाइट हो गया, और यहाँ पे डार्क है अभी। अब इसके बाद इसी स्क्रैच के ऊपर करूँगा सेकंड सेकंड स्टेप में, लेकिन अब वो लाइट हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे इतना नहीं आएगा, मेन इस जगह पे आएगा, हल्का सा यहाँ आएगा, हल्का सा आएगा। सेकंड स्टेप क्या है वो दिखाता हूँ। अब सेकंड स्टेप के लिए मैंने ले लिया ये सैंड पेपर 1500 ग्रेड, पानी इसको अच्छे से मैंने पानी से भिगो लिया जी, यहाँ पे भी लगा दिया। पानी पड़ गया, बहुत ज़्यादा दिखेगा नहीं आपको स्क्रैच, मुझे मालूम है यहाँ पे है, यहाँ पे फाइन, ये हल्का सा इतना एरिया।
बहुत ज़्यादा इससे प्रेशर नहीं देना है, बस धीरे धीरे। अब फिर से पानी का स्प्रे करेंगे। ये एरिया पे मैंने अप्लाई किया, अलग दिख रहा होगा बिल्कुल। एक बार माइक्रोफाइबर टॉवल से फिर साफ़ कर लूँगा। अभी 1500 ग्रेड का सैंड पेपर लगाने के बाद कुछ इस तरह से आपको दिख रहा है ये, ठीक है। अब क्या करना है, अब देखिए नाखून, ये नाखून है, इससे इस तरह से चलाऊंगा, आवाज़ आ रही है, यानी कि अभी यहाँ फंस रहा है, यहाँ नहीं फंस रहा है, ठीक है। अब इस एरिए पे अभी मेरा हल्के हल्के नाखून फंस रहे हैं। यहाँ पे ये प्रोसेस फिर से रिपीट करूँगा बिल्कुल लाइटली। किस तरह से करता हूँ, स्प्रे कर लिया इस पर बिल्कुल, ये ये एरिया मुझे कवर करना है। ये इस तरह से आपको ध्यान रखना है, ये कोना ये दूसरी जगह नहीं टकराना चाहिए, जहाँ पे आप कर रहे हो वहीं पे करना चाहिए, और फिंगर का प्रेशर बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बीच बीच में भिगाते रहना है इसको। यहाँ फंस रहा था और कहाँ था, यहाँ। फिर से पानी। थोड़ा सा ना इसमें लगता है टाइम, और आपको भी थोड़ा सा पेशेंस के साथ देखना पड़ेगा, तभी आप समझ पाएंगे। मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, पूरा एक हाथ में कैमरा और एक हाथ से काम कर रहा हूँ। तो ये देखिए जी, अभी आ गया इतना। अभी कैमरे में आपको ऐसा दिख रहा होगा, लेकिन जैसे ही सूखता जाएगा, पानी जैसा सूखेगा, आपको इसका कलर चेंज होता हुआ दिखेगा बिल्कुल। अब देखें नाखून फंसा के नहीं फंस रहा है, यहाँ पे भी है। ये स्क्रैच थोड़ी सी डीप हो गई है, ज़्यादा डीप यहाँ पे। जो ज़्यादा डीप होगी उसको बहुत ज़्यादा नहीं छोड़ेंगे, कम से कम अगर दिखेगा तो सिर्फ इतना ही पैच दिखेगा, पूरा नहीं दिखेगा। ये ये अभी हमारी लिमिट हो गई, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते, इससे ज़्यादा करेंगे तो पेंट डैमेज होगा। यहाँ थोड़ा सा रह गया, बस इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, इससे ज़्यादा अगर करते हैं तो फिर क्लियर कोट ज़्यादा कटने लगता है। अभी इतना हो गया, ये हो गया हमारा सेकंड स्टेप तक। अभी बाकी जो भी मार्क्स थे इन सब पे भी वही स्टेप करता हूँ। देखो फ्रंडर पे जो नंबर दस, ये टेन नंबर का जो स्क्रैच था, इसको भी मैंने ये स्टेप करके लिया। आप देखो ये हिस्सा ब्लर दिख रहा है। अभी ये जिस पे हमने दो नंबर की मार्किंग की थी, ये वाला scratch, diamond rubbing, compound, same इसी तरह से मैं जितने भी नंबर थे ना सब पे यही अप्लाई करता हूँ। अभी सिर्फ मैंने पहला स्टेप किया इसके ऊपर, यानी कि डायमंड रबिंग का।
अब देखो इस पूरी जगह पे ना, अब इन जगहों पे हमको सैंड पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब 1500 ग्रेड था तो यहाँ ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि 1500 ग्रेड मैंने कहाँ लगाया, यहाँ पे लगाया, जहाँ पे थोड़ा सा डीप था, उंगली फंस रही थी। अब यहाँ पे कुछ भी फंसने लायक नहीं है पहले स्टेप में, तो इसको हम डायरेक्ट फाइनल स्टेप के लिए छोड़ देंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा था, देखिए Scratch अलग अलग तरह के होते हैं। ये वाला Scratch इतने में चला गया, कम डीप था, यानी कि डीपनेस इसकी कम थी। सेम इसी तरह से अभी मैं हर एक Scratch के ऊपर ट्रीटमेंट करूंगा। पूरी वीडियो अगर बनाने जाऊंगा तो मेरे ख्याल से तीन घंटे की वीडियो होगी। अब आप इतना समझिए, लॉजिकल आपको काम करना है किसी भी Scratch के ऊपर, लॉजिकली कितना डीप है, कहाँ किस स्टेप की ज़रूरत है। ये जो आपको स्ट्रिप दिख रही है, ये स्ट्रिप Scratch नंबर वन की है। यहाँ पे हमने दो प्रोसेस कंप्लीट कर लिए हैं, यानी कि 1500 ग्रेड का सैंड पेपर यहाँ पे हमने अप्लाई कर लिया और इस पैच पे किया है, राइट। अभी आप देखोगे नज़दीक से ना, तो आपको हल्का हल्का यहाँ पे ये अभी दिख रहा है, लेकिन सिर्फ ये दिख रहा है, अभी ये सब जाएगा, ठीक है। सेकंड स्टेप अब क्या करना है, अभी देखो जी ये सैंड पेपर है मेरे पास अलग अलग साइज के, 3000 ग्रेड, 2000, 5000। तो अब जो बारी है हमको 3000 अप्लाई करने की। अब जब इसको हम अप्लाई करेंगे ना, तो इसको थोड़ा सा एरिया इसका बढ़ा लेंगे। पहले हमारा एरिया ये था, Scratch से यहाँ से आया, यहाँ आया, अब इस एरिया को हम लगभग ये कर लेंगे, राइट। प्रोसेस सेम वही है, पहला वेट, इस सरफेस को भी वेट कर लूँगा। यहाँ से स्टार्ट करना है हमको ये, up and down, up and down, बस इस तरह से। एक बार मैंने स्पेस बना लिया, अब आपको क्लियर करके दिखाता हूँ ये। अब हमको स्टार्ट करना है कहाँ से, जहाँ से हमको Scratch की हल्की सी लाइनिंग दिख रही हो। बीच बीच में इसको गीला करते रहेंगे। प्रेशर मैं बहुत ज़्यादा नहीं दे रहा हूँ, बस हल्का सा लाइट प्रेशर रखा है मैंने बस। अभी ये कंप्लीट करता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको। तो अभी फाइनली 3000 ग्रेड का जो काम था वो हो गया हमारा। अब इसके बाद कैसा हुआ रिजल्ट ये देखो आप। अभी थोड़ा सा ड्राई हो जाए फिर दिखेगा। अभी आफ्टर 3000, ठीक है जी। अब सेम प्रोसेस, अब ले लिया मैंने 5000, 5000 ग्रेड का। और ये सैंड पेपर कहाँ से मिलते हैं, कितने मिलते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। 5000 ग्रेड का पॉलिश पेपर, और ये बहुत फाइन है। 5000 ग्रेड ना बिल्कुल फाइनेस्ट। अब इसको अप्लाई करूंगा, फिर से थोड़ा सा एरिया और बढ़ा लूंगा। बीच बीच में ये ड्राई होता रहेगा और आपको स्प्रे करते रहना है। चाहे तो एक बकेट ले लीजिए, इसके अंदर पानी में, पानी में इसको रख लीजिए और फिर करते रहिए।
अब आप देखो पानी उस उस जगह पे रुकने लगा जहाँ पे मतलब पहले तुरंत ब्लर हो जा रहा था, वहाँ पे भी स्मूथनेस आ रही है। अभी ये कंप्लीट 5000 ग्रेड का काम कंप्लीट हो गया। अब इसको साफ कर लेते हैं एक बार। ऑलमोस्ट मतलब वो रिफ्लेक्शन जो यहाँ तक नहीं आ रहा था, अब वो देखो मेरी फिंगर का रिफ्लेक्शन यहाँ तक आने लगा। और अब हमारा एक स्टेप इसके ऊपर आएगा, डायमंड रबिंग जो स्टार्टिंग में हमने पहला प्रोसेस में किया था वो अभी फिर करेंगे। उसी तरह से पहले जो मैंने माइक्रोफाइबर यूज़ किया था, अब इस स्टेप में ना थोड़ा सा इसको और बढ़ा लेंगे यहाँ तक, जैसे ये यहाँ तक, ये वाला। बीच बीच में जैसे ड्राई होता जाए हल्का सा स्प्रे कर लीजिए।
Scratch नंबर वन का ये लास्ट स्टेप था और अब काम करेंगे हम दूसरे स्क्रैचेस पे।
सेवन कितना लंबा है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। डायमंड रबिंग मैंने ले लिया, फर्स्ट स्टेप। अब इसमें जो प्रेशर दिया जाता है ना, इसका प्रेशर जो सैंड पेपर वाला प्रेशर था उससे ज़्यादा होता है। अभी मैं ये स्टेप कर लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। अभी यही डायमंड रबिंग का स्टेप मैं ये स्क्रैच नंबर एट पे भी कर देता हूँ जी। और ये जो होता है फर्स्ट स्टेप होता है, इस वाले स्टेप के बाद फिर और डार्क है तो फिर सेकंड स्टेप, थर्ड स्टेप जो मैंने बताया। तो पहला जो हमको कोशिश करनी है फर्स्ट स्टेप से जितना कम होता है, इतना है स्क्रैच तो कहीं डार्क कहीं लाइट होगा, जहां लाइट होगा वो फर्स्ट स्टेप में ही चले जाएगा। नेक्स्ट टाइम हमको सिर्फ इतने पे काम करना पड़ेगा अगर करना पड़ा तो। बीच बीच में पानी।
परफेक्ट, ये तो पहले स्टेप में ही ख़त्म सा हो गया। अभी देखना पड़ेगा सूखने के बाद इसका कुछ बचा है काम या नहीं। मुझे नहीं लगता कि इसमें अब कुछ शायद करना पड़े।
अब देखो ये जो स्क्रैच नंबर नाइन है, ये किस तरह का स्क्रैच है, ये आप देख रहे हो दूसरी किसी गाड़ी का इसके ऊपर पेंट टकराया है, और ऐसा नहीं कि साफ हो जाएगा। मैंने इसको जब से गाड़ी ली है तब से है ये, मैं आपको साफ करके दिखाता हूँ। ये देखो मार्किंग हट गई, लेकिन ये वही है, ठीक है। तो अब इसको साफ करने के लिए क्या आपको ये वाले स्टेप करने की ज़रूरत है? नहीं, आपको सिंपल लेना है पेट्रोल। इस तरह से एक कपड़ा ले लीजिए, सूती कपड़ा लीजिए, माइक्रोफाइबर टॉवल भी ले लीजिए, तो कोई इशू नहीं है। पेट्रोल लगाया, यहाँ पे लगाइए और इस तरह से इसको घुमाइए, यहाँ पे आया, क्लियर। अब देखो आप, Scratch नंबर नाइन मतलब ये हटाना सबसे आसान होता है, लेकिन हाँ मालूम नहीं होता, कुछ लोग, कई लोग कुछ रबिंग कर रहे होते हैं, कुछ लोग ब्लेड से भी खुरचते हुए देखे मैंने, तो इस तरह से ब्लेड वगैरह नहीं खुरचना है। ये बिल्कुल गायब हो गया। अब जो बाकी है हमारे, इन सब के ऊपर काम करते हैं। अभी देखो ये स्क्रैच नंबर फोर जिसपे मैंने बोला कुछ करने की जरूरत नहीं है, यानी कि ये पेंट से ही जाएगा। तो इसमें एक काम और कर सकते हो आप, ताकि विजिबिलिटी कम हो जाए, ये स्क्रैच कम दिखे। क्या करना है, first step diamond rubbing apply कीजिए, उसका सरफेस स्मूथ हो जाएगा, उतना ज़्यादा दिखेगा नहीं। लेकिन हाँ कंप्लीटली नहीं जाएगा, यहाँ पे जादू नहीं होगा। कंप्लीटली जाने के लिए ज़रूरी है कि इसका पेंट टचअप किया जाए। पेंट टचअप का डीआईवाई तरीका वो भी मैं आपको दिखाऊंगा ज़रूर। कितना विजिबल रह जाएगा वो भी दिखेगा आपको। आपने देखा जो रफनेस थी वो रफनेस जा चुकी, ये डीपनेस नहीं जाएगी, ठीक है, बस इतने पे स्टॉप। बाकी वाले मैंने लगभग कर लिए और अब सब पे करना होगा हमें लास्ट स्टेप। और इन सारे स्क्रैच में, मतलब जिस पे सबसे ज़्यादा हमने काम किया है वो है हमारा स्क्रैच नंबर वन। वो स्क्रैच सबसे ज़्यादा डीप था, उसके ऊपर हमें स्टेप बाय स्टेप अलग-अलग नंबर के अलग-अलग ग्रेड के सैंड पेपर यूज़ करने पड़े, बाकी पे उतना नहीं करना पड़ा। तो अब फाइनली इसको क्लीन करके लास्ट स्टेप, लास्ट स्टेप हमारा है वैक्स पॉलिश। तो अभी एक बार इसको पहले तो साफ कर लेते हैं जी टॉवल से। स्क्रैच पूरी तरह से चला गया, लगभग मैं भी ढूंढ भी नहीं पा रहा हूँ किधर था। लास्ट स्टेप क्या है, wax polish.
Wax coating, wax polish कुछ भी आप कह लीजिए, इसको अप्लाई करना है। जिस जिस स्क्रैच पे आपने काम किया था हर एक स्क्रैच पे इसको अप्लाई करना है। मैं हर एक स्क्रैच पे अप्लाई कर रहा हूँ। अप्लाई करने के बाद इसको थोड़ी देर छोड़ना पड़ता है। डिटेल में देख लीजिए कैसे वैक्स पॉलिश की जाती है। डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिलेगा, इस वीडियो में ऐड करूँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा। फिलहाल सारी स्क्रैच पे मैंने वैक्स कोटिंग अप्लाई कर दी।
अभी फाइनल रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट थोड़ी सी अलग तरीके से दिखा रहा हूँ मैं। कार को दो दिन हो गए हैं चलाते हुए, दो दिन बाद मैंने आज कार को बकेट वॉश भी कर लिया। मकसद इतना है कि जो चीज़ रियल है रियल आपको दिख पाए। पॉलिश से ऊपर कैसा दिख रहा है वो अलग बात है, फाइनल में दिखाना चाहता हूँ कि एक्चुअल रिजल्ट ऐसा है। तो अभी स्क्रैच नंबर वन यहाँ पे था, इस पोर्शन पे, ठीक है, कुछ नहीं दिख रहा। Scratch number two, two, two था यहाँ पे इस पैनल पे, थ्री इस रियर पैनल पे था, फोर जिसको पेंट टचअप की ज़रूरत है वो है यहाँ पे, स्क्रैच नंबर फाइव ये डेंट था, इसका कुछ नहीं हुआ, सिक्स यहाँ पे था इस पैनल पे, स्क्रैच नंबर सेवन यहाँ पे था और स्क्रैच नंबर एट, एट इस पैनल पे, नाइन पेट्रोल वाला वो सामने है स्क्रैच, कहीं नहीं दिख रहा है। एक स्क्रैच था हमारा टेंथ नंबर, वो कुछ इस लोकेशन पे यहाँ पे था। तो रिजल्ट आपके सामने है, जैसा था एज इट इज़ मैंने दिखा दिया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और मन में अभी भी कुछ सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.